हाय फ्रेंड्स, आलिया भट्ट और Ranbir Kapoor की शादी हो गई है पोस्टपोन। जी हाँ, आलिया भट्ट के हाफ ब्रदर Rahul Bhatt ने कहा कि कपल की शादी पोस्टपोन हो चुकी है। आलिया और रणबीर 14 अप्रैल को शादी के बंधन में बंधने वाले थे। आलिया और रणबीर के फैंस काफ़ी एक्साइटेड थे दोनों कपल्स को हस्बैंड और वाइफ के रूप में देखने के लिए। शादी की तैयारियाँ भी ज़ोरों शोरों से शुरू हो चुकी थी। आर के हाउस लाइटों से चमकने लगा था, यहाँ तक कि फुल security arrangements भी हो गए थे। पर अब Rahul Bhatt ने कहा है कि शादी एक वीक पोस्टपोन हो चुकी है। Rahul Bhatt ने एक इंटरव्यू में बात करते हुए कहा कि 13 को मेहंदी और हल्दी का फंक्शन था, पर अब 13 या 14 को कोई भी फंक्शन नहीं है, ना ही शादी होगी इस डेट पर। इनकी शादी का फंक्शन कपूर हाउस Chembur में होने वाला था, पर अब ऐसा कुछ भी नहीं होगा। उन्होंने कहा कि शादी की सारी डिटेल्स लीक हो गई हैं, सबको पता चल गया है कि 13 या 14 को शादी होने वाली थी, पर अब ऐसा कुछ भी नहीं है। अब ये शादी 13 या 14 को नहीं होने वाली है। शादी की पोस्टपोन की वजह यही है कि media में सारी इन्फॉर्मेशन लीक हो गई थी, जिसकी वजह से अब इन्होंने डेट चेंज कर दी है। पर फाइनल डेट क्या है ये अब किसी को भी नहीं पता। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है, जहाँ तक मेरी जानकारी है बहुत ही जल्द जो फाइनल डेट है वो सामने आ जाएगी। और जब एक इंटरव्यू में इसी बारे में आलिया भट्ट के फादर महेश भट्ट से शादी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने ये कह के मना कर दिया कि मुझे नीतू कपूर ने मना किया है media में शादी के बारे में बात करने से, तो मैं उनकी इस रिक्वेस्ट को डिसरिस्पेक्टफुल नहीं कर सकता और मैं इस बारे में media से बात नहीं करना चाहता। वेल, कपूर और भट्ट फैमिली के इस रिएक्शन को देखकर तो यही लगता है कि फैमिली मेंबर्स नहीं चाहते कि शादी की कोई भी डिटेल्स media में लीक हों। तो अब फाइनली ये दोनों कब शादी के बंधन में बंधेंगे ये किसी को भी नहीं पता।